आज भारत के विदेश मंत्री ने लंदन की धरती से इम्रान की कल वाली पूंगी के सारे सुर्व बेशुरे कर दिये निश्चीत रूप से अंडे खान के अर्मान काफी या ये कहे पूरी तरह ठंडेक कर दिये दई इस अंडे खान ने इसलामाबाद की हीरामंडी वाली जो इस पीच पड़ी थी ये उसके उपर भारत के विदेश मंत्री का जबाब था जिसमें उन्होंने इस पश्ट कर दिया है कि पिद्धी मुल्क के फिसड़ी यूटरन लीडर से भारत जैसे स्रेश्ट देश का बातचीत का कोई इरादा नहीं है वैसे भी भारत कूटनीती के पुरो धाओ के पास इतना वक्त नहीं है जो बेफजूल में ऐसे लोगों से मगजमारी करके अपना कीमती समय जाया करें परन्तु इसके बावजूद भी एस जैसंकर ने एक ओप्शन इस फिसड़ी लीडर के लिए जरूर छोड़ा है जिसमें उन्हेंने साफ कर दिया है कि अगर भारत से बाचीत करने के लिए इतनी ही फटी जा रही है तो पाकिस्तान को दाओद और हापित जैसे जमूरों को भारत के आवाले करना होगा इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान में छुपे बैठे इन जमूरों को साड़ी पहना कर भारत के नोनी आलों के आगे मुझरा करवाया जाना निश्चित है यानि साफ है भारत किसी भी हाल में आप भारत को ललकारने वालों को पुछकारने वाला नहीं है बलकि इनके तेहमंद इनके गले में डालने का पलान तयार है फ्रांच के अकबार लामंडे में प्रकासित एसजैसंकर के इन सब्दों से पाकिस्तान बिल बिल आ गया है मज़े की बात यह है कि पाकिस्तान अब हापीज और दाउद के कारणामों से मुकरने की इस्थिती में नहीं है पाकिस्तान के परधान मंतरी इमरान खान ने कली भारसे अमन और सांती की दुआई भेजी थी जिसे विदेश मंतरी एस जैसंकर ने एक जटके में फटके दे दिये हैं गोर तलब है कि इन दिरो भारस से उसके वेपार बंदी के चलते वहां के तमाम कारोबारियों में रोजपन परा है तीन दिन के लिए वेपारियों ने हर्ताल करके इमरान को अपना संदेश भी दे दिया है जिसमें उन्होंने अल्टिमेटम दिया है कि या तो भारस से वेपार सुरू करो नहीं तो अगले कदम के लिए तैयार रहो आज बात यह है कि पाकिस्तान ट्रेडर्स एसोसियेशन की इस हर्ताल का बड़ा असर हुआ जिसके बाद मुगलों का दोगला बलड अब अपने सुरू बदल रहा है बड़ी बात यह है कि भारत पर इमरान के संदेश का कोई असर नहीं पड़ा उल्टे एस जैसंकर ने पाकिस्तान को और लपेट दिया यानि भारत तब तक इस मुलक का पिछा छोड़ने वाला नहीं है जबकि पाकिस्तान की दुम इसके जिसम से अलग नहीं हो जाती इनकी मदरसा जमात ने जो उत्पात मचाया है भारत उस पर अंकुष लगाने की तयारी कर रहा है प्रंतु चोकाने वाला खुलासा ये भी हुआ की पाकिस्तानी मीडिया करतारपुर गलियारे के नाम पर इमरान खान को नोबेल पुरुषकार के दावेदार के रूप में परचारित कर रही है इन्हें लगता है इनका बकलोल वजीर आजम सांती का सबसे बड़ा कनस्तर है जिसे खड़का कर पाकिस्तान की जोली में नोबेल डाला जा सकता है इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान की अर्थववस्था में तैमदो की बिक्री जो रोल निभाती है इमरान खान की सलवार भी सांती की मैफिल में गज और मिटर के पैमाने पर सटी कूतर सकती है यानि अंडे खान तब दिले खान के बाद इनने नोबेल खान का तबगा भी मिलना चाहिए लेकिन समश्चे यह है कि पाकिस्तान की तरफ कटू दरश्टी से देख रहे हैं मोदी इनके तेमदों को देख करी जले बुने हुए है इसलिए इमरान खान अपने हर भासण में जब तक मोदी का नाम नहीं लेते इनका वाच पूरा नहीं होता पाकिस्तान की सबसे बड़ी मुसिबत मोदी है इनी लगता है मोदी ने नोबेल नहीं नो टंकी के लायक ही समझता है इसलिए इमरान खान भारत से अमन और सांती की बाते करके नोबेल की तरफ कदम बढ़ाना चाते हैं वैसे पाकिस्तान यदि अपने मुल्क के 40,000 जमूरों और उनके रहनुमाओं को हुरों की खोज में भेज़ दे तो भारत को इनके नोबेल पुरुसकार से कोई मतलब नहीं रहेगा यह भी किशी मतर साब पैदा इसको आज तक नोबेल नहीं मिला है जहाँ जमूरे पैदा होते हैं वहाँ नोबेल पहुंच जाए इसकी उम्मीद किसी को नहीं है साथ इसलिए भी एस जया संकर ने हापिज और दौद को भारत के हवाले करने को कहा है पर भारत को इसकी परतिक्सा नहीं करने चाहिए बलकि इमरान पर चड़े नोबेल के फितूर का फैदा उठा कर खुद उन जमूरों को हुरों की खोज में भेज देना चाहिए आसा है दोस्तों वीडियो पसंदा आओगा आपसे सिगर बेठ होगी तब तक के लिए अनुमती दीजिए जै जवान जै किसान जै हिंद वंदे मातरम